अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी Gonchu का गीली चड्डी का गीले कच्चे का वीडियो आया, जिसके ऊपर उसने थंबनेल कुछ इस तरह से लगाया था कि कौसर घर को ताला मार के चली गई। ठीक हो गया। बाकी वीडियो की शुरुआत में इसने ये बोला कि आज का जो वीडियो है इसकी क्लिपें आगे पीछे हो सकती है, ये दो चार दिन का व्लॉग है, वीडियो है, तो आज तो ऐसे ही डाल दिया हूँ, पता नहीं है कि ऊपर नीचे होगी कि प्रॉपर होगी, तो आज चला लेना, कल से एकदम परफेक्ट जैसे पहले जैसा व्लॉगिंग करूँगा। आह, Gonchu बड़ी तेरी भारी व्लॉगिंग, लोग तड़पते मरते रोजे रख लेते तेरी व्लॉगिंग के लिए। मनोज तू आगे पीछे करके डाल, तू मत डाल, किसी को क्या पड़ी है फावड़े तेरी व्लॉगिंग की। हाँ ये जो कौसर है ना, इसके नाम पे तुझे व्यूज आ जाते, वरना तो ना कुत्ता भी टांग उठाने ना आए तेरे वीडियो के ऊपर। पता नहीं जो लोग इसको देखते हैं उनसे खाना कैसे उतर जाता है, उल्टी नहीं होती उनको इस Gonchu काले बैगन को देख के, काले को मनोज कहीं का। बोल तो ऐसे रहा है जैसे पता नहीं कितनी अच्छी इंफॉर्मेशन देता है अपने वीडियो में कि लोग मरे जा रहे हैं कि चलो भाई इसके वीडियो में क्या है देखते हैं, इतने अच्छे से बता रहे हैं। आज इन्हें क्लिप ऐसी वैसी हो सकती है। दर पिटे मुंह तेरे मनोज कहीं के काले बैगन। pitara के सामने इसकी सिट्टी पिट्टी गुल हुई होती है, इसकी आवाज़ नहीं निकलती है। इसका मुंह है ना इसके ब्लॉग में देखने का और pitara के ब्लॉग में देखने का। pitara के ब्लॉग में ना मेरे को रमज़ान ज़्यादा कॉन्फिडेंस में नज़र आता है, लेकिन ये रमज़ान से भी ज़्यादा बदतर नौकर नज़र आता है। इस तरह से घबराया हुआ रहता है, इस तरह से झुका हुआ रहता है, और जैसे जैसे मालकिन काम बोलती है वैसे वैसे नौकर उठ उठ के भागता है काम करने, जैसे नचाती है वैसे भौरे की तरह नाचता है। और खुद के व्लॉग में ऐसे आएगा, ऐसे थोबड़ा सामने रखेगा, ऐसा लगता है पता नहीं कितनी बड़ी कंपनी चला रहा है, कितना इज्जतदार और कितना अच्छा इंसान है। मनोज कहीं के अपनी औकात मत भूला कर, तेरी औकात है ना pitara के ब्लॉग में नज़र आती है कि तू एक ड्राइवर के अलावा ना कुछ भी नहीं है, वो भी बेइज्जता ड्राइवर जिसकी एक कौड़ी की इज्जत नहीं है मनोज। और रोज की जो इसकी एक लाइन है ना, सुबह का आगाज हो चुका है और जो भी डेली की रूटीन होगी आपके साथ शेयर करूंगा। मुझे नहीं समझ आती है कि इसको ऐसी गलत फहमी क्यों है कि लोगों को बड़ा ही शौक है इसकी डेली की रूटीन देखने का। अरे Gonchu कालिए, तेरे को देख के ना लोगों के ना उल्टियाँ आ जाए।
लोगों के रोजे टूट जाए, व्रत टूट जाए, इस तरह का तू मनहूस है ना, सुअर है। तो ये तेरी डेली की रूटीन है ना, तू तेरे पास रख। वो तो कौसर है ना, उसकी वजह से लोग तेरे को देख लेते हैं। जब कौसर नहीं रहती है ना तो जा मलेशिया के ब्लॉग देख, तेरे तेरी औकात। पिटारा बोलती है ना कि उसके वजह से चल रहा है चैनल, उसका भी और तेरा भी, है ना। तो जा मलेशिया के ब्लॉग का वो देख ले, व्यूज़ कितने आए हुए हैं। दुनिया भर का खर्चा किए ना, जाके घूमे फिरे, वहाँ के ब्लॉग जाके देख तेरे, वहाँ के व्यूज़ जाके चेक कर। और अभी तू जब से वापस आया है ना, कौसर को दिखा रहा है, तब के व्यूज़ चेक कर। तेरे को और पिटारा की दोनों की औकात है ना, वहीं पे नजर आती है कालिए। अच्छा, कार्टून का व्लॉग इतना फनी होता है, इतना कार्टून से भरा हुआ होता है। दरवाज़ा खोल के बोल रहा है आपको बाहर की सुबह दिखाता हूँ, आसमान पे अभी बादल तो हट चुके हैं। वाह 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 Gonchu, बहुत बढ़िया व्लॉग था तेरा, क्या इन्फॉर्मेशन देता है, वाह मनोज कहीं का। अच्छा Gonchu बच्चे की तरफ कैमरा करके, कौसर के बच्चे के ऊपर कैमरा करके दिखा रहा था और बता रहा था, उसके हाथ में वो वाला टॉय देके, एक टॉय, हाँ एक टॉय, वो वाला टॉय देके बता रहा था कि मम्मा का टॉय बहुत पसंद है, मम्मा के टॉय से ही खेलते रहता है, बहुत पसंद आ गया ये। तो इसकी जो मम्मा है पिटारा मम्मा, एक ही टॉय दी और जो तू बोल रहा है इसी से खेलता रहता है, ये पसंद आ गया है। तो ये टॉय के अलावा मैंने तो नहीं देखी उसके पास में और कोई टॉय होएगा, तो उसके पास में तो टॉय है ही नहीं। अगर एक टॉय उसको दिला दिए तो जाहिर सी बात है उसी से खेलेगा ना। बाकी जाके इसके बच्चों के, पिटारा के बच्चों के टॉय आप लोग पूरे तीन साल के चेक कर लो और कौसर के बच्चों के चेक कर लो। कौसर के बच्चे का उसको कोई टॉय नहीं, कुछ नहीं दिलाया जाता है। और पिटारा के बच्चे जब बाहर निकलेंगे तब खिलौने लेते हैं, जब निकलेंगे तब लेते हैं। और ये जता ऐसे रहा है कि पिटारा ने बड़ा महान काम किए टॉय दिला के, खाली एक टॉय लेकर आई है बच्चे के लिए, जबकि उसको तो थैला भर के लाना चाहिए था। तुम लोग इतना घूम फिर के अयाशी करके आए हो, नहीं कौसर के लिए कम से कम बच्चे के ही लिए लेके आ जाते, लेकिन नहीं, अपने बच्चों के लिए तीन तीन चार चार टॉय, इतने सारे कपड़े, पता नहीं क्या क्या लेकर आई। और इब्राहिम के लिए सिर्फ एक टॉय, वो भी एक Gonchu गधेड़ा बार बार दिखा दिखा के ऐसे शो करता है जैसे करोड़ों का टॉय लेकर आई है मनहूस कहीं का। अच्छा, जब ये कौसर के घर से निकल रहा था तो उसको बोल रहा है दूध तो नहीं है ना, हाँ तो अभी दूध वाला आ जाएगा। थोड़े दिन पहले याद है आप लोगों को, पिटारा बोल रही थी कि वहाँ पे दूध वाला नहीं जाता है, वहाँ पे दूध वाले नहीं जाते हैं, और पता नहीं क्या क्या बहाना कर रही थी कि मैं यहाँ से दूध भेजती हूँ, हम लोग रोज़ यहाँ से दूध पहुँचाते हैं कौसर को। और आज के वीडियो में ये बोल रहा है साढ़े छः बजे तक के दूध वाला आएगा।
मतलब कि उसको दूध लेके देना भी इतने ज़रूरी नहीं समझा। ये उठा है और बिना मुंह धोए भागा है कि नहीं pitara के बच्चों को स्कूल छोड़ना है, बच्चों को स्कूल छोड़ना है, ऐसे बोल के ये डायरेक्ट निकल के वहाँ से भागा है, दूध तक के नहीं लेके गया। जबकि छोटे बच्चे की माँ है, उसको दूध दूध लेके देना चाहिए। अगर सुबह में नहीं लेके दे सकता है, रात ही को लेके रख ले, जैसे pitara के लिए ले लेके रखता था। लेकिन नहीं, कौसर के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं निभानी है। ठीक हो गया। और ये जो भागा है वहाँ से कि बच्चों को स्कूल छोड़ना है, स्कूल छोड़ना है, तो ये बता pitara, तू तो बोलती है कि ये तो ध्यान ही नहीं देता, ये तेरा साला मोहब्बत के पीछे दीवाना है। तो अगर उसके पीछे इतना ही दीवाना है ये, तो भाई उसको तो दूध नाश्ता सब कुछ ला के दे के खिला पिला के फिर तेरे पास आना चाहिए था। लेकिन नहीं, वो तो उठते साथ में गधेड़ा भागा है। और तू बोलती है तेरे बच्चों पे ध्यान नहीं देता, तेरे पे ध्यान नहीं देता। अरे मनहूस, तुम मरेंगी ना तो कब्र भी तेरे को अपनी गोद में नहीं रखेंगी, उठा के बाहर फेंक देंगी। इतनी तू झूठी और मक्कार औरत है। और Gonchu गधेड़ा बोल रहा था कि बड़े टाइम के बाद बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है तुम लोगों को मटकने से, भटकने से, बाहर फिरने से, अय्याशियाँ करने से, बाहर मरने से ही फुर्सत नहीं है, तो बहुत टाइम के बाद ही बच्चे स्कूल जाएंगे ना। तुम लोग पहले अपनी अय्याशियाँ तो कर लो, वो मोटी को घूम तो लेने दे। लोगों के बच्चों के स्कूल खुले हुए हफ्ता गुजर गया, इनके बच्चे अब जाके स्कूल जा रहे, उसमें भी आयत नहीं गई, और ये ऐसे प्रेजेंट कर रहे हैं जैसे आज ही स्कूल ओपन हुई है। अरे मनोज, तुम लोग कितना झूठ बोलोगे, मुंह पे लानतें पड़ी हुई है, फिर भी झूठ बोले जा रहे हो। अच्छा, ये जो मैं Gonchu के ऊपर वीडियो बना रही हूँ ना, तो हमने छोड़ दिए थे Gonchu के ऊपर वीडियो बनाना और कौसर को हाईलाइट करना। तो pitara को ना, मतलब थोड़ी सी कौसर के लिए बात होती है ना, उसको बड़ी तकलीफ़ होती है। तो मैंने सोची क्यों ना कौसर के लिए फिर से वीडियो बनानी चाहिए, आवाज़ उठाना चाहिए कि उसको कितना महलों की रानी बना के रखा गया है, कितना उसको एकदम हाई फाई ज़िंदगी जी दी गई है। और उसकी ज़िंदगी तो जाहिर सी बात है Gonchu के वीडियो से ही पता चलेंगी, तो ज़रूर वीडियो बनाना चाहिए। क्या बोलते हैं आप लोग? तो pitara अब तेरी है ना तकलीफ़ है ना ऐसे ही बढ़ेंगी, टेंशन मत ले। कोई कौसर के ऊपर बात नहीं कर रहा था, तेरे को बड़ी तकलीफ़ हो गई ना एक दिन अगर कौसर के ऊपर बात हो गई तो, तो अब तो रोज़ बात होएंगी। अब रोज़ बताऊंगी कि कितनी अय्याशी वाली ज़िंदगी, कितनी महारानी वाली और कितनी ज़्यादा आलीशान ज़िंदगी जी रही है वो।
अच्छा, Gonchu ने बच्चों को स्कूल छोड़ा, उसके बाद में आप लोगों को पता ही है pitara बाजी तो सो गई होंगी मोटी सांड। तो ये जो ड्राइवर है ना, ये फिर फ्री हो गया था। उसके बाद में फिर ये कौसर के घर पे गया और रास्ते में ही बोल रहा है कि मैं अब कौसर के घर पे जा रहा हूँ, पानी का टैंक ले लिया हूँ, फिर मैं रिटर्न घर पे चला जाऊँगा, फिर रात को जब मैं वापस आऊँगा तो कौसर से पूछूँगा कुछ चाहिए, अगर उसको चाहिए रहेगा तो मैं उसको लेके दूँगा। मतलब क्या जताना चाहता है Gonchu? हाँ, ये जो तुम्हारे ऊपर बातें हुई है, अब तुम लोग बार बार बोल के जताना चाहते हो कि देखो हम तो पूछते हैं, हम तो लेके देते हैं, हम तो बड़ा एहसान करते हैं इसके ऊपर, ये जताना चाहता है Gonchu है तू। अगर इतना ही तू अच्छा होता ना तो pitara को क्या तू बार बार पूछता है क्या कुछ चाहिए कुछ चाहिए? हाँ, कैसे वो तेरे को हक से बोलती है इधर चलो, ये चाहिए वो चाहिए, ये लेके आओ वो लेके आओ। कौसर क्यों नहीं बोलती है उतना हक से? हाँ, तेरे को पूछना क्यों पड़ता है कि कौसर कुछ चाहिए? अगर कि वो तेरी वाइफ है तो उसको तो फिर हक से बताना चाहिए, बोलना चाहिए कि भाई ये ला के दे वो ला के दे, लेकिन नहीं, तुझे पूछना पड़ता है। अब बस इस बात के लिए आप लोग समझ ही सकते हो, समझदार को इशारा ही काफ़ी है। अच्छा, फिर ये कौसर के घर पे पहुँच के फिर ये वो जो पीछे जंगल है वो दिखाने लगा कि यहाँ पे बैगन लगा हुआ है, यहाँ मिर्ची लगी है, टमाटर सूख गए, कद्दू लगने वाला है, ये वो। तो एक बात बता Gonchu, जो तेरी बीवी इतना कंटेंट बनाती थी आके यहाँ पे ये सारे कुछ सब्जी को तोड़ तोड़ के कंटेंट बना बना के लेके जाती थी, अब तो वो नहीं जाएँगी, अब तो उसको नया घर मिल गया है भटकने के लिए ना। पहले कौसर के घर पे जाती थी कंटेंट बनाने के लिए, जब स-, Babar आया तो उसने सोची कि अब मुझे क्या ज़रूरत है तो कौसर के घर पे जाके चाय पीऊँ, कंटेंट बनाऊँ, बातें करूँ, है ना। तो अब वो Babar का घर पकड़ ली। वैसे घर घर भटकने की आदत है ना उसको, तो कोई ना कोई तो चाहिए उसको। खैर, लेकिन आप लोग ये भी देखना कि ये सब्जी ना pitara फिर भी नहीं छोड़ेंगी, भले खुद नहीं आएँगी इधर, लेकिन Gonchu के हाथ से ना सारी सब्जियाँ वो मंगवा लेंगी, क्योंकि बहुत निच्चड़ औरत है। इसको लगता है पता नहीं कितने लाखों करोड़ों रुपए खा जा रही है कौसर, तो उसमें से मैं भी क्यों ना नोच के खाऊं, इतनी निच्चड़ औरत है ये। और Gonchu तो ये भी बता रहा था कि वो जो पीछे वो जो जंगल बना के रखे है तुम लोगों ने, खेत बना के रखे है, तो उसके अंदर सांप है। और फिर तूने अगला सीन ही दिखाया था कि इब्राहिम ज़मीन में लेटा हुआ है, मतलब कि अगर के वहाँ पे सांप है तो फिर तुमने तेरे को अपने छोटे बच्चे की बिल्कुल भी फिक्र नहीं है। हाँ, वहाँ पे सांप है तो तुम लोग वो जंगल हटाने की कोशिश नहीं किए, वो बच्चे के लिए कोई प्रोटेक्शन की कोशिश नहीं की है तुम लोगों ने। भाई खिड़की खुली रहती है, पीछे का दरवाज़ा जाली वाला है, अगर उसके अंदर सांप है, बच्चा ज़मीन में सो रहा है, आप लोग खुद सोचो कि अगर वो घर में घुस गया, बच्चे को कुछ कर दिया तो क्या होगा? अगर यही सीन पिटारा के घर में होता, वो उसके आसपास में कहीं पे नज़र आया होता कि उसके घर के आसपास में कहीं पे सांप है, तो आप लोगों को क्या लगता है पिटारा क्या करती है? ऐसे ही छोड़ देती? हाँ, इग्नोर करती इस चीज़ को? नहीं, वो बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करती। वो शायद उनको बुलाती जो पकड़ते हैं, वो निकालती वहाँ से ताकि बच्चों को ना कुछ हो जाए। मगर यहाँ पे बच्चा कौसर का है ना, तो इनको तो कोई लेना देना नहीं है। बल्कि मैं तो बोलती हूँ ना, इन लोगों ने ही छोड़ा होगा वहाँ पे, ताकि ना वो बच्चे को कुछ कर दे और पिटारा का ना वो जो कांटा है ना वो हट जाए। कांटा है ना जो पिटारा का, वो जो Gonchu का बच्चा है वो पिटारा के लिए कांटा है, कांटा, तो वो हट जाए। मेरे को तो लगता है पिटारा ने खुद वहाँ पे सांप छुड़वाई है ताकि कुछ हो जाए कौसर को और उसके बच्चे। पहले भी तो एक बच्चे की जान ले चुकी है ना, तो अभी भी जान लेने के लिए ये फिर से कर रही होगी, हमें क्या पता भाई। अच्छा Gonchu मोटे संडे, एक बात बता, जैसे तू कौसर के घर में घुसता है तो बोलता है नाश्ते में क्या है, नाश्ते में क्या बनाया है, जल्दी नाश्ता लगाओ, ये दे दो, वो बना दो, तो ऐसे ही तू कभी पिटारा के घर में नहीं बोलता है। हमने कभी भी नहीं सुने कि तूने पिटारा को बोला होगा कि नाश्ते में क्या बनाया है, मुझे नाश्ता दो, ये बना के दो, वो बना के दो। क्यों, उसका हस्बैंड नहीं है तू? हाँ ड्राइवर है, वहाँ पे भी तो कभी बोल लिया कर। अगर इतनी ही ज़्यादा कौसर ख़राब है और पिटारा इतनी ज़्यादा अच्छी है, तो वहाँ पे तो भाई तेरे मुंह से निकलना चाहिए, हमने कभी नहीं सुने तेरे मुंह से। तो देखेंगे कि कब पिटारा को तू बोलता है कि नाश्ता बना के दो, क्या बनाया है क्या नहीं। आप लोगों ने ध्यान दिया होगा ना इस चीज़ के ऊपर कि पिटारा से ये कभी नहीं पूछता है, क्योंकि पिटारा ना इसको चप्पल चप्पल से मारेंगी अगर वहाँ पे ये इस तरह की बातें करेगा तो। इसका रोब है ना सिर्फ यहीं पे आके जमता है, यहाँ पे आके दादागिरी दिखाता है, धमकियाँ देता है ना डिवोर्स देने की, छोड़ के आने की, तो इसके लिए यहाँ पे आके अपनी औकात दिखाता है, गधा कहीं का। अच्छा कौसर से पूछ रहा था घर का क्या क्या सामान चाहिए, तो वो साबुन, सरफ, जामेश्री, टैंक वगैरह ये सब चीज़ें मंगाई। पिटारा से अगर पिटारा कुछ मंगाती भी है ना, क्या मंगाती है पता है? वीक लेके आओ मेरे लिए, फ्लावर लेकर आओ, मतलब वो डेकोरेशन का, अ, या तो नकली बाल लेकर आओ, मतलब इस तरह की चीज़ें मंगाती, अ, ड्रामे करने वाली चीज़ें कि ये पहन के ड्रामा करेंगे, वो पहन के ड्रामा करेंगे। तो फ़र्क पड़ता चलता है ना कि घरेलू औरत कौन है और अय्याश औरत कौन है। बाकी गोंचुआ गया था बाल कटाने के लिए, बोल रहा है मैं जा रहा हूँ बाल कटाने के लिए। अबे Gonchu पहले बाल पैदा तो कर ले, सर पे उगा तो ले, बाद में कटिंग करवाना। वो जो तेरे आगे चेंडी रहती है ना, उससे ही तो मेन कार्टून लगता है तू। पिटारा जो इतना अपने जिस्म पे पैसा लगाती है, होंठों पे पैसा लगाती है, पलकों पे लगाती है, तो उसको बोल दो चार हज़ार लाख तेरे टकले पे भी लगा दे और तेरे दांत भी सही करवा दे। इतना तो उसके लिए दलाली करता है, इतने पैसे तो वो तेरे पीछे लगा ही सकती है ना। बाकी ये जो Gonchu ने काले बैगन ने जो थंबनेल लगाया था कि ताला मार के कौसर चली गई, तो वो वॉक करवाती है बाहर, मालूम है ना, बच्चे को वॉकर में डाल के वॉक करवाती रहती है। तो वो वॉक करवा रही थी ना कि किसी के घर पे या कहीं पे गई हुई थी, वॉक करा रही थी वो बच्चे को। तो उस चीज़ को लेके इस कमीने आदमी ने इस तरह का थंबनेल और टाइटल डाला जैसे कि पता नहीं वो कहाँ चली गई, घर छोड़ के चली गई, भाग गई, इस तरह का लोगों को लग रहा था कि इस तरह की कोई बात होगी। लानत है Gonchu तेरे ऊपर, शर्म कर ले, डूब के मर जा। ऐसे थंबनेल टाइटल Sitara के लिए क्यों नहीं लगाता, उसके लिए लगा। उसके लिए लगाने की तो तेरे अंदर जुर्रत नहीं है, हिम्मत नहीं है, औकात भी घर का। यहाँ तक के ये आता है ना जब यहाँ पे सेकंड वाइफ के पास में, तो वो गाड़ी तक के नहीं देती है। ये जंगली सुअर है ना, जंगली सुअर, इसको बाइक पे आना जाना पड़ता है, ये इसकी औकात है। Sitara गाड़ी तलक के नहीं देती है इसको। और घर और घर से निकलता है तो गाड़ी में निकलता है। Sitara इस तरह से जताती है कि मैं तो गाड़ी दे देती हूँ इसको, अपने आप को इतना महान दिखाने की कोशिश करती है, लेकिन देख लो बाइक के ऊपर आता जाता है ये। और बहुत नालायक औरत है, दोनों मियाँ बीवी सेम टू सेम है। तुम लोगों को तो कीड़े पड़ेंगे, इतनी तुम लोग गंदगी जो करके रखे हो ना, कीड़े पड़ेंगे तुम लोग को। चलो इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।